आइए दोस्तों, आपका फिर से एक बार स्वागत है CLASS 11TH की पोएम नंबर 2 THE SCHOLAR। अर्थात स्कॉलर का अर्थ होता है विद्वान, और ये THE SCHOLAR जो पोएम है ROBERT SOUTHEY के द्वारा लिखी गई है। ROBERT SOUTHEY के द्वारा इसको कंपोज किया गया है। और इस पोएम में जो कवि है वो याद करता है पुराने कवियों को, जो उससे पहले के जो कवि थे और जो इस समय दुनिया में नहीं है, और उनके द्वारा लिखी गई रचनाएँ हैं। कवि उन रचनाओं के बीच में बैठा हुआ है, उनके पास है, उनकी संगति में रहता है, उनसे ज्ञान प्राप्त करता है और पुराने कवियों को याद करता है और उन रचनाओं के बीच में इस प्रकार से विद्यमान रहता है जैसे कि वो वास्तव में उन कवियों के बीच में बैठा हो जिन्होंने उन रचनाओं को लिखा है, उन पोइम्स को लिखा है। वो इस प्रकार से वो महसूस करता है और उनके साथ में ही वो अपना सुख दुख सब उन्हीं रचनाओं के साथ में बिताता है, अपना सुख दुख सब बांटता है। और इस प्रकार से बांटता है जिस प्रकार से कि वो उसे ऐसा महसूस होता है कि वो अपना सुख दुख उन्हीं कवियों से बांट रहा है, अर्थात वो उनको जीवित मान करके चलता है उन रचनाओं के रूप में। तो आइए शुरू करते हैं THE SCHOLAR। कवि कहता है कि माई डेज माने मेरे दिन, यानी कि मेरा जीवन, एमोंग माने बीच में, द डेड माने मृत, आर माने हैं, पास्ट माने प्राचीन समय के, पुराने समय के, कि मेरा समय, मेरा जो जीवन है, यानी कि जो मेरे दिन हैं वो बीते हैं, एमोंग माने बीच में, जो मृत लेखक हैं, मृत कवि हैं, उनके बीच में ही मेरा, मेरा दिन या मेरा जीवन गुजरा है या बीता है। अराउंड माने चारों ओर, मी माने मेरे, आई बीहोल्ड, आई माने मैं, बीहोल्ड माने देखता हूँ। जब भी मैं अपने चारों ओर देखता हूँ, और वेयर एवर, और जहाँ कहीं भी, दीज माने ये, कैजुअल माने संयोग से, आईज माने मेरी दृष्टि, आर कास्ट माने पड़ती है, और संयोग से जिधर भी मेरी दृष्टि जाती है, द माइटी माइंड्स, उधर ही मैं उन, वो जो शक्तिशाली विचार वाले, जो शक्ति या शक्ति, इसको ऐसे कह सकते हैं शक्तिशाली विचारक, ऑफ ओल्ड माने प्राचीन समय के, प्राचीन समय के जो शक्तिशाली विचारक थे, उनको मैं अपने चारों ओर पाता हूँ। अर्थात कवि कहता है कि मेरा सारा जीवन मृत लेखकों के बीच में ही गुजरा है। पास्ट, पुराने समय के, पुराने समय के जो मृत लेखक थे, मृत पोइट थे, कवि थे, उनके बीच में ही मेरा सारा जीवन बीता है। और चारों ओर, मी माने मेरे, आई माने मैं, बीहोल्ड माने देखता हूँ। जब भी मैं अपने चारों ओर देखता हूँ, और जिधर जहाँ कहीं भी संयोग से मेरी दृष्टि पड़ती है, आईज माने दृष्टि, कास्ट माने पड़ती है और कैजुअल माने संयोग से, जहाँ कहीं भी संयोग से मेरी दृष्टि पड़ती है, जिधर भी मेरी दृष्टि जाती है, मैं उन महान विचारकों को, माइटी माने महान विचारक या शक्तिशाली विचारक या जिसको कह सकते हैं महान विचारक ऑफ ओल्ड, पुराने समय के, मैं उन महान विचारकों को ही पाता हूँ। अर्थात ये महान विचारक को जो वो पाता है कवि, यहाँ उसका तात्पर्य उन रचनाओं से है, उन लिखी गई पुस्तकों से है जिनको पुराने कवियों ने लिखा था, जिनकी संगति में वो रहता है। तो जब भी मैं अपने चारों ओर देखता हूँ और जहाँ कहीं भी मेरी संयोग से दृष्टि पड़ती है, मैं अपने चारों ओर उन पुराने समय के महान विचारकों को ही पाता हूँ। माई माने मेरे, नेवर माने कभी नहीं, फेलिंग माने असफल होने वाले, अर्थात मेरे सच्चे, फ्रेंड्स माने मित्र, आर माने हैं, दे माने वे, वे मेरे सच्चे मित्र हैं, यानी कभी भी असफल ना होने वाले मित्र हैं, अर्थात वो मेरे सच्चे मित्र हैं। विद हुम, जिनके साथ, आई माने मैं, कन्वर्स माने बातचीत करता रहता हूँ, डे बाय डे अर्थात दिन प्रतिदिन, जिनके साथ मैं दिन प्रतिदिन बात करता रहता हूँ, वो मेरे सच्चे मित्र हैं, अर्थात ऐसे मित्र हैं जो कभी भी मेरा साथ नहीं छोड़ेंगे। तो ये हमारा पहला पैरा। एक पहले पैरे को एक बार फिर से देखते हैं। कवि कहता है कि मेरा सारा जीवन या मेरे दिन पुराने समय के महान लेखकों के बीच में, जो मृत लेखक हैं उनके बीच में ही मेरा सारा दिन, मेरे सारे दिन गुजरे हैं, अर्थात मेरा सारा जीवन गुजरा है। अपने चारों ओर जब भी मैं देखता हूँ और जहाँ कहीं भी संयोग से मेरी दृष्टि पड़ती है, मैं अपने चारों ओर उस पुराने समय के जो महान विचारक थे उनको ही पाता हूँ, अर्थात महान उन पुस्तकों के रूप में महान विचारकों को पाता हूँ। यहाँ महान विचारक से अर्थ उसके चारों ओर पड़ी हुई पुस्तकें हैं जिनकी संगति में वो, जिनके बीच में वो बैठा हुआ है। फिर कवि कहता है कि माई नेवर फेलिंग, वो मेरे सच्चे मित्र हैं। नेवर फेलिंग माने कभी असफल ना होने वाले, अर्थात सच्चे मित्र, फ्रेंड्स माने मित्र, वे मेरे सच्चे मित्र हैं, आर दे माने वे हैं, वे मेरे सच्चे मित्र हैं। विद हुम, जिनके साथ आई कन्वर्स में बातचीत करता रहता हूँ, डे बाई डे दिन प्रतिदिन, जिनके साथ मैं दिन प्रतिदिन बातें करता रहता हूँ। विद देम, अब सेकंड पैरे में कवि कहता है विद देम माने उनके साथ ही, I take मैं लेता हूँ, डिलाइट माने आनंद, इन वील माने सुख समृद्धि में, यानी कि जो उनके साथ का अर्थ वो जो लिखी गई पुराने विचारकों के द्वारा लिखी गई पुस्तकें हैं उनके साथ ही मैं जब सुख समृद्धि में होता हूँ तब मैं उनके साथ ही आनंद लेता हूँ। जो आनंद मैं आपस में शेयर करता हूँ उन्हीं के साथ मैं आनंद शेयर करता हूँ, अर्थात मैं आनंद लेता हूँ उनके साथ में। एंड सीक और खोजता हूँ रिलीफ माने राहत, इन वो माने दुख में, और जब दुख होता हूँ, दुखी होता हूँ तब भी उन्हीं के साथ, उन्हीं के बीच में राहत खोजता हूँ, उन्हीं के बीच में चैन संतोष आदि खोजता हूँ।
एंड वाइल और जब आई अंडरस्टैंड मैं समझता हूँ एंड फील और महसूस करता हूँ, जब मैं ये समझता हूँ और महसूस करता हूँ कि how much माने कितना अधिक टू देम माने उनका आई माने मैं ओ माने कर्जदार हूँ। और जब मैं समझता हूँ और ये महसूस करता हूँ कि मैं उनका कितना अधिक कर्जदार हूँ। कर्जदार का मतलब यह है कि पुराने जो महान विचारक थे, जो उन्होंने रचनाएँ लिखी, कविताएँ लिखी, पोएम लिखी या जो बुक्स लिखी, उनसे वो कवि ज्ञान प्राप्त करता है और उस ज्ञान का प्रयोग वो अपने जीवन में करता है। तो जब हम किसी से कोई वस्तु लेते हैं तो हम उसके कर्जदार हो जाते हैं। इसी वजह से कवि कहता है, इसी कारण कहता है कि जब मैं सोचता हूँ और महसूस करता हूँ कि मैं उनका किस, कितना अधिक कर्जदार हो गया हूँ, तो मैं माई चीक्स मेरे गाल हैव ऑफन माने अक्सर बीन बीड्यूड माने भीग जाते हैं, तो मेरे गाल अक्सर भीग जाते हैं। विद टीयर्स माने आंसुओं से, और थॉटफुल माने विचारशील, ग्रेटिट्यूड माने कृतज्ञता, विचारशील कृतज्ञता से आँसू के साथ मेरे आंसुओं से मेरे गाल भीग जाते हैं। अर्थात कवि कहता है कि उनके साथ ही मैं आनंद लेता हूँ जब मैं वील अर्थात सुख समृद्धि में होता हूँ। जब मैं सुखी होता हूँ, सुख समृद्धि में होता हूँ, तो मैं उनके साथ ही आनंद लेता हूँ। एंड सीक रिलीफ और राहत खोजता हूँ या चैन संतोष खोजता हूँ इन वो जब मैं दुखी होता हूँ, दुखी होता हूँ तब भी मैं उन्हीं के साथ में चैन संतोष और राहत खोजता हूँ। एंड वाइल और जब भी मैं समझता हूँ और, और महसूस करता हूँ कि how much कितना अधिक टू देम माने उनका आई ओ मैं कर्जदार हूँ, कि मैं उनका कितना अधिक कर्जदार हूँ, क्योंकि मैंने उनकी लिखी गई रचनाओं से ही ज्ञान प्राप्त किया है, इसलिए मैं उनका कर्जदार हूँ। जब भी मैं इस बारे में सोचता हूँ तो मेरे गाल हैव ऑफन बीन अक्सर बीड्यूड माने भीग जाते हैं विद टीयर्स आंसुओं से, तो मेरे गाल अक्सर आंसुओं से विचारपूर्ण, विचारपूर्ण कृतज्ञता के साथ, ग्रेटिट्यूड माने कृतज्ञता, एहसान, उनके विचारपूर्ण कृतज्ञता के साथ आंसुओं से मेरे गाल भीग जाते हैं। थर्ड पैरे में कवि कहता है कि माई थॉट्स माने मेरे विचार, आर माने हैं विद द डेड, उन मृत लेखकों के समान ही हैं, यानी कि मेरी सोच, मेरे विचार उन मृत लेखकों के समान ही है। विद देम जिनके साथ आई लिव मैं रहता आया हूँ, इन लॉन्ग पास्ट ईयर्स पिछले लंबे काफी समय से रहता हुआ आया हूँ। तो यहाँ पर जो लेखक हैं वो उनके द्वारा लिखी गई पुस्तकें हैं उस कवि के पास में, और उन्हीं की ओर इशारा करते हुए कवि कहता है कि मेरे विचार उन्हीं मृत लेखकों के समान हैं, जैसे कि उन मृत लेखकों ने अपने विचार अपनी रचनाओं में, अपनी कविताओं में या अपनी लिखी हुई पुस्तकों में प्रस्तुत किए हैं, उसी प्रकार से मेरे भी वही विचार हैं और उनके साथ ही यानी कि जिनके साथ मैं पिछले काफी लंबे समय से रहता हुआ आया हूं। There virtues उनके गुणों को लव माने प्रेम करता हूं। वो जो पुराने समय के महान विचारक थे, कवि थे या लेखक थे, मैं उनके गुणों से प्रेम करता हूँ। Their faults, और उनके दोषों को कंडेम माने धिक्कार देता हूँ, और जो उनके दोष हैं उनको मैं धिक्कार देता हूँ। पार्टेक माने हिस्सा बटाता हूँ, their hopes माने उनकी आशाओं में, एंड फियर्स और उनके भय में, यानी कि सुख में, दुख में, आशाओं में, भय में मैं उनके साथ ही आ, हिस्सा बटाता हूँ। एंड फ्रॉम their lessons, और उनके द्वारा जो बुद्धिमानी के पढ़ाए गए पाठ हैं, लेसन्स का मतलब है बुद्धिमानी के पढ़ाए गए पाठ, तो उनके द्वारा जो पढ़ाए गए बुद्धिमानी के पाठ हैं उनमें सीख माने खोजता हूँ, मैं संतोष खोजता हूँ, एंड फाइंड और पाता हूँ, इंस्ट्रक्शन माने शिक्षाएँ, विद एन हम्बल माइंड यानी कि विनम्र दिमाग के साथ, विनम्र मस्तिष्क के साथ मैं उनसे शिक्षाएँ प्राप्त करता हूँ। तो इस पैरे को एक बार फिर देखते हैं। कवि कहता है कि मेरे विचार उन मेरे मृत लेखकों के समान हैं, अर्थात उन मृत लेखकों के द्वारा जो पुस्तकें लिखी गई हैं, रचनाएँ लिखी लिखी गई हैं और उन्होंने अपने विचारों को उन पुस्तकों में, रचनाओं में प्रस्तुत किया है, तो उन्हीं रचना, उन्हीं विचारों की तरह से ही मेरे विचार हैं जिनके साथ मैं पिछले लंबे समय से रहता हुआ आया हूँ, अर्थात उन रचनाओं के साथ मैं कभी लंबे समय से है, तो उसी के बारे में कवि वर्णन करता है कि जिन रचनाओं के साथ मैं काफी लंबे समय से रहता हुआ आया हूँ उनमें जो विचार प्रस्तुत किए गए हैं मृत लेखकों के द्वारा, मेरे विचार भी उन्हीं के समान हैं। Their virtues लव, मैं उनके गुणों से प्रेम करता हूँ और उनके दोषों को धिक्कार देता हूँ। पार्टेक और हिस्सा बटाता हूँ उनके साथ, आशाओं में, भय में, सुख में, दुख में मैं उनके साथ हिस्सा बटाता हूँ। एंड फ्रॉम their lesson, और उनके द्वारा जो पढ़ाए गए बुद्धिमानी के पाठ हैं उसमें संतोष खोजता हूँ और पाता हूँ और प्राप्त करता हूँ शिक्षाएँ, और उनसे जो है शिक्षाएँ विनम्र मस्तिष्क के साथ, विनम्र दिमाग के साथ उनसे शिक्षाएँ पाता हूँ, शिक्षा पाता हूँ। माई होप्स, मेरी आशाएँ, आर माने हैं विद the dead, मेरी आशाएँ भी उन मृत लेखकों के समान हैं। एन एन माने शीघ्र ही, यानी कि जो मेरी आशाएँ हैं, जो भी मैं आशा करता हूँ इस संसार में, जिस प्रकार से उन्होंने आशाएँ की थी उसी प्रकार से मैं भी आशाएँ करता हूँ, तो मेरी आशाएँ भी उन्हीं मृत लेखकों के समान हैं। एन एन माने शीघ्र ही, माई माने मेरा, प्लेस माने स्थान, विद देम माने उनके साथ, will be माने हो जाएगा, तो मेरा स्थान भी शीघ्र ही उनके साथ ही हो जाएगा। अर्थात वो जो लेखक है वो अब इस दुनिया में नहीं है और उनकी मृत्यु हो चुकी है, तो कवि का अर्थ भी यहाँ पर यही है कि शीघ्र ही मेरी भी मृत्यु हो जाएगी, अर्थात मेरा स्थान भी उन्हीं के साथ ही हो जाएगा। एंड I, और मैं विद देम माने उनके साथ, शैल ट्रेवल माने यात्रा करूँगा, ऑन थ्रू the futurity यानी कि अनंत समय तक, और मैं अनंत समय तक उन्हीं के समान, उन्हीं के साथ यात्रा करता रहूँगा। येट लीविंग हेयर ए नेम, और यहाँ केवल छूट जाएगा, हेयर माने यहाँ ए नेम, और यहाँ मेरा नाम रह जाएगा, इस पृथ्वी पर मेरा नाम रह जाएगा, अर्थात मेरे द्वारा लिखी गई रचनाएँ, कविताएँ या पुस्तक जो है वो मेरे द्वारा लिखी गई इस धरती पर रह जाएँगी। I trust, ऐसा मेरा विश्वास है। और ये जो मेरा नाम है दैट विल नॉट पेरिश, वो कभी भी धूमिल नहीं होगा, इन दी डस्ट माने धूल में, वो कभी भी धूल में नहीं मिलेगा। पेरिश माने धूल में मिल जाना, डस्ट माने धूल, तो और मेरा नाम जो है धूल में कभी नहीं मिलेगा। तो कवि कहता है कि मेरी आशाएँ उन्हीं मृत लेखकों के समान हैं जिन्होंने पुस्तक लिखी है, जिनके साथ मैं अपना समय व्यतीत करता हूँ, उन्हीं मृत लेखकों के समान मेरी आशाएँ भी हैं। और एनन मन शीघ्र ही मेरा स्थान भी उन्हीं के साथ हो जाएगा, उन्हीं के समान हो जाएगा। और एंड आई विद देम, और मैं उनके साथ यात्रा करूँगा, ऑन थ्रू द फ्यूचरिटी, अनंत समय तक, अनंत काल तक मैं उनके साथ यात्रा करता रहूँगा। अर्थात मेरी रचनाएँ जो हैं इस पृथ्वी पर अनंत समय तक रहेंगी। और यट लिविंग, यहाँ केवल मेरा एक नाम रह जाएगा। I trust, ऐसा मेरा विश्वास है, मेरा विश्वास है कि यहाँ मेरा नाम रह जाएगा। दैट विल नॉट पेरिश, और वह कभी भी नहीं मिलेगा, इन दी डस्ट माने धूल में, और वो कभी भी धूल में नहीं मिलेगा। तो इसको, ये जो हमने चैप्टर पढ़ा दोस्तों, इसको एक बार, इसका जो सारांश है उसको हम एक बार रिवाइज कर लेते हैं। कवि कहता है कि मेरा, मेरे दिन या मेरा जीवन मृत लेखकों के बीच में गुजरा है, जो पुराने समय के लेखक थे और जिनके द्वारा लिखी गई रचनाएँ मेरे चारों तरफ हैं। और मैं जब भी अपने चारों ओर देखता हूँ और संयोग से जिधर भी मेरी दृष्टि पड़ती है, मुझे वो महान विचारक ही, पुराने समय के महान विचारक नजर आते हैं। मेरे सच्चे मित्र हैं वो, वे मेरे सच्चे मित्र हैं जिनके साथ मैं बातचीत करता रहता हूँ दिन प्रतिदिन, जिनके साथ मैं दिन प्रतिदिन बातें करता रहता हूँ। उनके साथ ही मैं सुख समृद्धि में हिस्सा बटाता हूँ या आनंद लेता हूँ। मैं उनके साथ ही सुख समृद्धि में आनंद लेता हूँ और जब दुखी होता हूँ तब भी उन्हीं के साथ राहत महसूस करता हूँ, उन्हीं के बीच में राहत, चैन, संतोष मैं प्राप्त करता हूँ। और जब कभी भी मैं समझता हूँ और महसूस करता हूँ कि मैं उनका कितना अधिक कर्जदार हूँ, अर्थात चूंकि मैंने उनकी रचनाओं से बहुत अधिक ज्ञान प्राप्त किया है जिसके लिए मैं उनका कर्जदार हूँ, तो जब मैं इस बारे में सोचता हूँ तो मेरे गाल कृतज्ञतापूर्ण विचारों के साथ आंसुओं से भीग जाते हैं। माई थॉट्स, मेरे विचार उन्हीं मृत लेखकों के समान हैं जिनके साथ मैं पिछले काफी लंबे समय से रहता हुआ आया हूँ, अर्थात जिनके द्वारा लिखी गई रचनाओं के बीच में मैं, जिनके द्वारा लिखी गई रचनाओं के साथ मैं रहता हुआ आया हूँ, मेरे विचार भी उन्हीं के समान हैं, यानी कि मेरी रचनाएँ भी उन्हीं के समान हैं। मैं उनके गुणों को से प्रेम करता हूँ और उनके दोषों को धिक्कार देता हूँ, और आशाओं में, भय में मैं उनके साथ हिस्सा बटाता हूँ और फ्रॉम their lesson, उनके द्वारा जो बुद्धिमानी के पढ़ाए गए पाठ हैं उसमें जब मैं खोजता हूँ और फाइंड प्राप्त करता हूँ इंस्ट्रक्शन, जब मैं उसमें संतोष खोजता हूँ और उनके बारे में जब मैं अध्ययन करता हूँ तो मैं उन, उसमें से शिक्षाएँ प्राप्त करता हूँ विनम्र दिमाग के साथ, विनम्रता के साथ मैं उनसे शिक्षाएँ प्राप्त करता हूँ। मेरी आशाएँ भी उन्हीं मृत लेखकों के समान हैं और शीघ्र ही मेरा स्थान भी उन्हीं के साथ हो जाएगा। अर्थात मेरी जब मृत्यु हो जाएगी तो मैं भी उन्हीं के समान हो जाऊँगा। यहाँ केवल एंड I with them, और मैं उनके साथ अनंत समय तक, अनंत काल तक यात्रा करता रहूँगा। अर्थात मेरी रचनाएँ हमेशा बनी रहेंगी और यहाँ केवल मेरा एक नाम रह जाएगा। I trust, ऐसा मेरा विश्वास है। और that will not perish, और वह कभी भी नहीं मिलेगा इन दी डस्ट, धूल में, और वह कभी भी धूल में नहीं मिलेगा। तो दोस्तों यह था ROBERT SOUTHEY के द्वारा लिखा, लिखी गई सेकंड पोएम the SCHOLAR. कैसी लगी आपको? कमेंट करें, लाइक करें, यदि पसंद आए तो लाइक भी करें और शेयर भी करें। और फिर एक बार यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब अवश्य करें और ऑल नोटिफिकेशन पर बेल आइकन भी दबा दें ताकि नई से नई वीडियो आप तक समय से सबसे पहले पहुँच सके। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।